durga khote भारतीय सिनेमा की एक अग्रणी शख्सियत थीं, जिनका जन्म 14 जनवरी 1905 को मुंबई, भारत में हुआ था। उन्हें भारतीय सिनेमा में पहली महिला अभिनेताओं में से एक के रूप में याद किया जाता है, जिन्होंने वेश्यावृत्ति पृष्ठभूमि से न होते हुए भी अपनी मजबूत उपस्थिति स्थापित की, जो भारतीय फिल्मों के शुरुआती दिनों में महिला अभिनेताओं के लिए काफी आम बात थी। भारतीय फिल्म उद्योग में उनका प्रवेश और योगदान, खासकर ऐसे समय में जब सम्मानित परिवारों की महिलाओं के लिए अभिनय को सम्मानजनक पेशा नहीं माना जाता था, उनके साहस, प्रतिभा और दृढ़ संकल्प का प्रमाण है। durga khote का जन्म एक संपन्न महाराष्ट्रियन ब्राह्मण परिवार में हुआ था। उनकी शिक्षा मुंबई के सेंट जेवियर्स कॉलेज में हुई। हालांकि उनके जीवन में एक कठिन मोड़ आया जब वह कम उम्र में विधवा हो गईं और उनकी देखभाल के लिए दो बेटे थे। अपने बच्चों के पालन पोषण की जिम्मेदारी अपने कंधों पर और पति की मृत्यु के बाद वित्तीय कठिनाइयों के साथ durga khote ने अभिनय को एक पेशे के रूप में अपनाने का फैसला किया, जो उनकी पृष्ठभूमि की महिलाओं के लिए बेहद अपरंपरागत था। durga khote ने 1931 में फरेबी जाल से अपने फिल्मी करियर की शुरुआत की और वी शांताराम द्वारा निर्देशित मूक फिल्म अयोध्येचा राजा में तारामती के अपने सशक्त किरदार से उन्हें प्रसिद्धि मिली, जो पहली मराठी टॉकी थी। उनके अभिनय की काफी सराहना हुई और वह जल्द ही एक लोकप्रिय अभिनेत्री बन गईं, खासकर पौराणिक फिल्मों में। यह वह युग था जब भारतीय सिनेमा मूक फिल्मों से बोलती फिल्मों की ओर संक्रमण कर रहा था और उनकी स्पष्ट बोली और मजबूत स्क्रीन उपस्थिति ने उन्हें हिंदी और मराठी दोनों फिल्मों में लोकप्रिय बना दिया। फिल्मों में अभिनय करने के durga khote के फैसले की आलोचना हुई, क्योंकि सम्मानित परिवारों की महिलाओं के लिए अभिनय करना अनुपयुक्त माना जाता था। हालांकि अपनी कला के प्रति उनकी प्रतिबद्धता ने सिनेमा में महिलाओं के बारे में धारणाओं को बदलने में मदद की। उनके पति की प्रारंभिक मृत्यु के कारण उनके निजी जीवन ने उन्हें लचीला होने के लिए मजबूर किया और वह सामाजिक निर्णयों से अविचलित रहीं। उद्योग में उनके प्रमुख संघर्षों में से एक पुरुष अभिनेताओं और निर्देशकों के वर्चस्व वाले स्थान पर काम करना था। हालांकि उनकी प्रतिभा और समर्पण ने उन्हें इन चुनौतियों से ऊपर उठने में मदद की। वह अपनी बहुमुखी प्रतिभा और रेंज के लिए जानी गईं, चाहे वह बाद के वर्षों में एक पौराणिक रानी या मां जैसी भूमिका निभाएं। उन्होंने अमर ज्योति, पुकार और भरत मिलाप जैसी प्रतिष्ठित फिल्मों में अभिनय किया।
भारतीय सिनेमा में अभिनेत्रियों का रुतबा ऊंचा उठाने में durga khote ने अहम भूमिका निभाई। उन्होंने 50 वर्षों से अधिक समय तक फिल्म उद्योग में काम करना जारी रखा और 200 से अधिक फिल्मों में अभिनय किया। मुगले आजम, जहां उन्होंने महारानी जोधाबाई की भूमिका निभाई, और बॉबी, जहां उन्होंने राज कपूर की मां की भूमिका निभाई, जैसी फिल्मों में उनका प्रदर्शन सबसे यादगार है। उन्नीस सौ अट्ठावन में उन्होंने प्रतिष्ठित संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार जीता और उन्नीस सौ अड़सठ में उन्हें भारत के सर्वोच्च नागरिक सम्मानों में से एक पद्मश्री प्राप्त हुआ। उन्होंने प्रोडक्शन में भी कदम रखा और भारत की पहली महिला फिल्म निर्माताओं में से एक बन गईं। durga khote ने लंबा जीवन जिया और उन्नीस सौ अस्सी के दशक के अंत तक फिल्म उद्योग में सक्रिय रहीं। वह एक अद्भुत दृढ़ निश्चय वाली महिला थीं, जिन्होंने पूर्णकालिक अभिनेत्री के रूप में काम करते हुए अकेले ही अपने बेटों का पालन पोषण किया। उनके दो बेटे हरिन और बकुल ने सफल करियर बनाया, हालांकि फिल्म उद्योग में नहीं। बाईस सितंबर उन्नीस सौ इक्यानवे को छियासी वर्ष की आयु में उनका निधन हो गया। भारतीय सिनेमा में durga khote का योगदान सिर्फ एक अभिनेता के रूप में नहीं था, बल्कि एक अग्रणी के रूप में भी था, जिन्होंने सामाजिक बाधाओं को तोड़ा और महिला अभिनेताओं की भावी पीढ़ियों के लिए नींव रखी। durga khote को भारतीय सिनेमा के दिग्गजों में से एक माना जाता है। उन्हें न केवल उनके उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए बल्कि भारतीय फिल्मों में महिलाओं की धारणा को बदलने में उनकी भूमिका के लिए भी याद किया जाता है। उनके संघर्ष, व्यक्तिगत और व्यावसायिक दोनों, और उनकी जीत ने आधुनिक भारतीय अभिनेत्री के लिए मार्ग प्रशस्त करने में मदद की, जिससे उन्हें भारतीय सिनेमा के इतिहास में एक अग्रणी के रूप में जगह मिली।